आज तो भाई ज़्यादा सेल्फी लेगा, फॉलोअर्स की लाइन लग जानी है लाइन। ਆਪਾਂ तो वही सेलिब्रिटी। एक्सक्यूज मी, मेरे साथ सेल्फी लेंगे आप?
क्यों भी शहजादे, उदास क्यों? बेशक तुम टीवी और फिल्म के बहुत बड़े सेलिब्रिटी नहीं हो, लेकिन मेरे नज़दीक तुम Instagram के बहुत बड़े सेलिब्रिटी हो। लो मेरे साथ सेल्फी लो। तो दोस्तों, इस सेशन के अंदर हम बात करेंगे कि Instagram क्या है और हम देखेंगे कि Instagram सेलिब्रिटीज़ की आजकल की freelancing दुनिया के अंदर और सोशल मीडिया के दौर के अंदर कितनी इंपॉर्टेंस है। आप में से कई लोगों ने Instagram का नाम नहीं सुना होगा, लेकिन इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं। Instagram Facebook की तरह एक बहुत ही पॉपुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जो Pakistan में तकरीबन कम यूज़ होता है, क्योंकि हम ज़्यादातर Facebook यूज़ करते हैं। Instagram को ओन करने वाली कंपनी भी Facebook है, तो Instagram और Facebook की आपस में इंटीग्रेशन भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। Instagram पे आप ज़्यादातर वीडियोस और फ़ोटोज़ शेयर कर रहे होते हैं। फ़ोटोज़ के थ्रू और वीडियोज़ के थ्रू आप अपनी ज़िंदगी की या दिन की पूरी की पूरी कहानी बता रहे होते हैं अपने फॉलोअर्स को। इसमें भी Facebook की तरह न्यूज़ फीड होती है जिसके ऊपर आपकी चीज़ें अपीयर हो रही होती हैं आपके फॉलोअर्स को, और जो जो आपके पेज को यानी कि Instagram के पेज को लाइक करता है उस तक आपकी तमाम पोस्ट शुदा वीडियोस और फोटोज़ पहुंच रही होती हैं। Instagram के अंदर हैशटैग का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। Instagram ज़्यादातर यूज़ किस वजह से करना चाहिए, आइए उसके ऊपर थोड़ी सी नज़र डालते हैं। सबसे पहली रीज़न है रीच। Instagram स्पेसिफिक यूज़र तकरीबन 800 मिलियन से ज़्यादा हैं पूरी दुनिया के अंदर, बहुत बड़ा नंबर है। अक्सर क्लाइंट आपको मिलेंगे कि जो कहेंगे कि हमारी Instagram फोकस एड्स बनाएं और Instagram के ऊपर उन एड्स को चलाएं। ज़्यादातर क्लाइंट्स इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि Facebook के ऊपर जो टेक्सचुअल एड्स हैं वो Instagram की निस्बत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं, और Instagram की जो एड्स जो फोटोज़ ओरिएंटेड होती हैं उसकी रीच और उसकी इंगेजमेंट Facebook की एड से ज़्यादा होती है। इसे अगर हम आगे चलें तो दूसरा बड़ा पॉइंट Instagram को यूज़ करने का है विजुअल marketing. जिससे मैंने पहले भी बताया कि फ़ोटोज़ की मदद से आप अपने कंटेंट को Instagram पे शेयर कर रहे होते हैं, लफ्ज़ बहुत कम होते हैं, तो विजुअल marketing का बहुत बड़ा रोल इसमें आता है। ज़्यादातर फैशन के ब्रांड्स या सेलिब्रिटीज़ Instagram पे अपनी ज़िंदगी की कहानी को फ़ोटोज़ के थ्रू एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, विजुअली एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, और विजुअल का जो इम्पैक्ट होता है वो हमेशा लफ्ज़ों का नहीं होता। तीसरे नंबर पे हमारे पास है फ़ोटो एनहांसमेंट टूल्स। Instagram आपको बहुत से ऐसे एनहांसमेंट टूल देता है फिल्टर्स की शक्ल के अंदर कि जो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी इमेजेस को बेहतर बनाने के लिए, जो Facebook के अंदर कंपैरेटिवली कम है। उसके बाद दोस्तों हमारे पास पॉइंट है एक्सप्रेस पर्सनैलिटी का।
फ़ोटोज़ के थ्रू। ज़्यादातर सेलिब्रिटीज़ अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी की पिक्चर्स को Instagram पे शेयर कर रहे होते हैं। वो अपने खाने की पिक्चर, सुबह कौन सा अंडा खाया उसकी पिक्चर पोस्ट कर रहे होते हैं, कौन सा जूता पहना है उसकी पिक्चर पोस्ट कर रहे होते हैं, या कौन से मुल्क के अंदर क्या चीज़ देखी है उसकी पिक्चर पोस्ट कर रहे होते हैं, जिसके थ्रू उनके जो फॉलोअर्स हैं वो ये देख सकते हैं कि हमारा जो सेलिब्रिटी है या हमारा जो फेवरेट पर्सन है कि जिसके Instagram को हम फॉलो कर रहे हैं वो दिन के अंदर कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ के थ्रू गुजर रहा होता है। इसके बाद दोस्तों हमारे पास पॉइंट है विजुअल कस्टमर रिस्पॉन्स का। आपका जो यूज़र है या कस्टमर है, अगर आप एक ब्रांड Instagram को यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो कस्टमर है वो विजुअली भी आपको रिस्पॉन्ड कर सकता है और उसके रिस्पॉन्स को आप अपने Instagram के ऊपर या इंस्टा, जो अक्सर एक शॉर्ट फॉर्म है Instagram की, उसके ऊपर पोस्ट कर सकते हैं अपने प्रोफाइल के ऊपर। इसके बाद हमारे पास पॉइंट है Make एंड अपलोड वीडियोस का। You can make and upload videos also. मेरे नज़दीक videos are not really a good tool on Instagram. ज़्यादातर लोग इसके ऊपर फ़ोटोज़ शेयर करते हैं और फ़ोटोज़ की रीच ज़्यादा होती है, लेकिन वीडियो कैपेबिलिटी भी आपके पास है जिसके अंदर डिफरेंट तरीके के टूल्स भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद लास्ट के अंदर हमारे पास पॉइंट है जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है इन्फ्लुएंसर्स का। Instagram के ऊपर होती हैं सेलिब्रिटीज़, Instagram के ऊपर होते हैं इन्फ्लुएंसर्स। ये ऐसे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं जिस तरह स्टार्ट में हमने देखा कि शहज़ादा साहब थे कि जिनको ज़्यादातर लोग तो जानते नहीं होते, लेकिन उनकी एक कम्युनिटी होती है जो उनके कंटेंट को देख भी रहे होते हैं, उसको पसंद भी कर रहे होते हैं और उसको शेयर भी कर रहे होते हैं। वो हो सकता है कि एक मज़ाहिया कंटेंट हो जो एक स्पेसिफिक कम्युनिटी में लोग पसंद करते हों, या कोई पिक्चर्स ऐसी वो पोस्ट करते हों कि जो लोग देखना पसंद करते हैं। ये इन्फ्लुएंसर्स बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं Instagram की कम्युनिटी में। अक्सर आपको freelancing के अंदर क्लाइंट्स की जॉब्स मिलेंगी कि जिसके अंदर क्लाइंट आपको रिक्वेस्ट करेगा कि हमारे प्रोडक्ट रिलेटेड इन्फ्लुएंसर्स ढूंढो और उन इन्फ्लुएंसर से कांटेक्ट करके हमारा कंटेंट उनको दो या हमारा प्रोडक्ट उनको दो ताकि वो अपने Instagram पे शेयर कर सकें और वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे कम कॉस्ट के अंदर। तो आपकी ड्यूटी होगी उन इन्फ्लुएंसर्स को फाइंड आउट करना, ये देखना कि क्या वो इन्फ्लुएंसर उस ब्रांड को हेल्प आउट कर सकता है उसकी प्रोडक्ट को अपने Instagram पे पोस्ट करके। तो दोस्तों इस सेशन के अंदर हमने बात की Instagram की, हमने ये बात की कि Instagram किस लिए यूज़ होता है और उसकी पावर क्या है, कितने लोग उसको यूज़ करते हैं और क्या आपको एज ए digital मार्केटर इसके अंदर कोई स्किल होनी चाहिए या बनानी चाहिए। और हमने ये भी देखा कि शहज़ादा कि जो एक इन्फ्लुएंसर है Instagram के ऊपर, आम दुनिया उसको नहीं जानती लेकिन Instagram की कम्युनिटी उसको बड़े अच्छे तरीके से जानती है, उसको किस तरीके से यूज़ करना है ब्रांड का मैसेज ज़्यादातर लोगों तक पहुंचाने के लिए।